1.75 trillion Shiba Inu coin move हुए हैं रॉबिनहुड एक्सचेंज से। किसी भी सेंट्रलाइज एक्सचेंज से अगर कोई भी टोकन मूव होकर के डिसेंट्रलाइज वॉलेट में जाता है तो ये हमारे लिए बहुत ही बुलिश न्यूज होती है। पिछले बुल रन में भी हमने देखा है कि बुल रन की स्टार्टिंग कुछ ऐसे ही होती है कि वेल्स अपने पैसे को जो है वॉलेट में स्टोर करते हैं। तो शिबा इनु के साथ भी ऐसा हो रहा है। शिबा इनु के जो लोग भी होल्डर हैं वो इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखेंगे। कुछ इंपॉर्टेंट चीजें मैं आपको बताऊंगा जिससे कि आपको पता चल सकता है कि मार्केट में पंप कब आएगा और तो और जो शिबा इनु के होल्डर्स हैं क्या उनके पैसे जो है 50x या 100x हो सकते हैं। और बहुत ही धमाकेदार होने वाली है वीडियो, सारे फैक्ट्स जानने के लिए कोई भी टॉपिक आप मिस मत करिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं साहिल दुबे स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने इस चैनल पे। एक बार अगर आप crypto मार्केट को देखते हैं तो हमें जो है पिछले सात दिनों में बीटीसी में करीब आठ परसेंट का डंप देखने को मिला। अभी की अगर बात करें तो करीब जो है fifty nine thousand five hundred dollar पर ये चल रहा है, लेकिन बीटीसी जो है फिफ्टी सेवन थाउजेंड तक भी गया था। लेकिन कल का दिन काफी अच्छा रहा, लेकिन सबसे अच्छा जिस सेक्टर के लिए रहा वो रहा meme coin. Meme coin की अगर बात करें तो डॉज कॉइन में छह परसेंट, shiba inu coin में करीब छह परसेंट, पेपे में काफी बड़ी ग्रोथ आई पंद्रह परसेंट। ऐसे करते हुए जो भी लो कैप meme coin थे उसमें बहुत अच्छी ग्रोथ आई। वही चीज देखिए शिबा इनु के साथ हो रही है। लेकिन पिछले एक महीने की अगर हम बात करें चौदह परसेंट से ये डाउन है, लेकिन कहीं ना कहीं ये देखिए एक्यूमुलेशन अभी चल रही है। दो ट्रांजेक्शन यहाँ पर देखिए रिकॉर्ड किए गए हैं जिसमें कि 1.75 ट्रिलियन shiba inu coin जो है उसे मूव किया गया रॉबिनहुड एक्सचेंज से किसी और वॉलेट पर। इसकी वैल्यू को अगर हम बात करें तो यहाँ पर 19 मिलियन डॉलर्स के यहाँ पर एक ट्रांजैक्शन की वैल्यू है। कहने का मतलब क्या हुआ, करीब 38 मिलियन डॉलर्स के यहाँ पर शिबा इनु टोकन्स को जो है रॉबिनहुड एक्सचेंज से उठा करके डिसेंट्रलाइज वॉलेट में रखा गया है। आप यहाँ पर एड्रेस वगैरह जाकर के चेक कर सकते हैं। इसका मतलब मैं आपको समझा देता हूं। देखिए कभी भी यहाँ पर अगर डिसेंट्रलाइज वॉलेट से कोई भी टोकन उठ करके सेंट्रलाइज वॉलेट जैसे कि बाइनेंस हुआ, कूकॉइन हुआ या फिर रॉबिनहुड एक्सचेंज जो कि यूएस में यहां पर वर्क करता है उस पर जाता है, तो हुआ क्या कि सेंट्रलाइज एक्सचेंज पर लोग जाकर के अपने टोकन्स को सेल करते हैं। लेकिन अगर किसी को भी लॉन्ग टर्म होल्डिंग करनी है या फिर सेलिंग का उसका कोई मूड नहीं है अगले चार पांच महीने, तो अपने सेंट्रलाइज वॉलेट से या फिर सेंट्रलाइज एक्सचेंज से टोकन्स को उठा करके डिसेंट्रलाइज वॉलेट जैसे कि हार्डवेयर वॉलेट हुआ या फिर ट्रस्ट वॉलेट हुआ या फिर मेटामास्क हुआ, उसमें ट्रांसफर कर देता है। तो जब कभी भी सेंट्रलाइज एक्सचेंज से टोकन उठ करके वॉलेट्स में जाते हैं तो हम यहां पर बुलिश हो सकते हैं, लेकिन अगर वॉलेट से उठ करके सेंट्रलाइज एक्सचेंज पर टोकन जा रहे हैं तो वहां पर हम बियरिश हो सकते हैं। तो ये देखिए बुलिश न्यूज है अभी के लिए। ब्लॉक डैक करके देखिए टोकन आ रहा है, जिन्होंने यहां पर देखिए शिबा इनु को एज ए पेमेंट ऑप्शन लिया है उनके नेटिव टोकन के लिए। ये भी एक बुलिश न्यूज है shiba inu coin के लिए। एक बुलिश न्यूज और आ रही है crypto मार्केट के लिए मून पे, जहां पर आप देखते हैं कि ट्रस्ट वॉलेट पर जब भी आपको कोई भी यहाँ पर आईएनआर में ट्रांजेक्शन करना है या फिर फिएट करेंसी से यहाँ पर कुछ बाय करना है तो मून पे का आप यूज करते हैं। उन्होंने यहाँ पर देखिए पार्टनरशिप की है पेपैल के साथ, जहां पर कि लोग और सारे क्रिप्टोज वगैरह बाय कर सकते हैं। वेब थ्री की काफी बड़ी कंपनी है मून पे, तो crypto यूजर्स के लिए और ज्यादा यहाँ पर एक्सेसिबल हो जा रहा है क्योंकि पेपैल का यूज करके आप बहुत सारी और crypto करेंसीज को बाय कर सकते हैं अपने फिएट करेंसी का यूज करके। अगर हम यहाँ पर देखिए इंडिया की बात करें तो एक रैंकिंग निकल करके आई है कि यहाँ पर इंडिया जो पाकिस्तान से पीछे है crypto अडॉप्शन को लेकर के। बहुत सारे लोग इस पर देखिए मजाक उड़ाएंगे कि अरे इंडिया तो यहाँ पर crypto को एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, लेकिन मैं आपको एक चीज बताऊं, crypto देखिए जितनी अच्छी चीज है इससे बुरी चीजें भी होती हैं, जैसे कि मनी लॉन्ड्रिंग हुआ या फिर टेरर फंडिंग हुआ। तो इस वजह से इंडिया जो है थोड़ा यहाँ पर पीछे हटता है crypto को लेकर के, क्योंकि देखिए पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, कोई भी अगर यहाँ पर टेक्नोलॉजी आती है तो उसे रेगुलेट करना पड़ता है। तो crypto को पूरी तरीके से अगर ये रेगुलेट कर पा रहे हैं जिससे कि यहाँ पर रिस्क कम हो जाए। देखिए जीरो तो नहीं हो पाएगा रिस्क, देखिए थोड़ा तो रहेगा ही। अगर मैं यहाँ पर कैश की बात करूं तो कैश से भी यहाँ पर देखिए क्राइम्स होते हैं, वैसे crypto से भी होंगे, लेकिन इस रिस्क को थोड़ा कम करने के लिए थोड़ा यहाँ पर टाइम लिया जा रहा है। इसी वजह से इंडिया में इतनी रेगुलेशंस आ गई, जो कि अच्छी चीज भी है। वहीं अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो शायद से यहाँ पर उतनी रेगुलेशंस ना हो, क्योंकि हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान में चीजें जो थोड़ा यहाँ पर डिफरेंट है इंडिया से, तो इसमें कोई भी शर्म की बात नहीं है अगर इंडिया जो है crypto के मामले में, crypto अडॉप्शन के मामले में पाकिस्तान से पीछे है तो। वहीं अगर हम यूएस की बात करें तो इनका रैंक देखिए सेकंड आता है, कोई दिक्कत की बात नहीं। इंडिया यहाँ पर crypto अडॉप्शन में जो है धीरे धीरे अडॉप्ट करेगा, लेकिन रेगुलेशंस के साथ करेगा। crypto कोई अडॉप्ट करके क्या करेंगे जब यहाँ पर जो क्राइम्स वगैरह बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे, मनी लॉन्ड्रिंग बढ़ जाएगी। तो इसके लिए मैं यहाँ पर देखिए गवर्नमेंट के भी साथ हूं और तो और अपने देश के लिए जो चीज सही होगा वही चीज बोलूंगा। मैं crypto मार्केट में हूं तो मैं ये नहीं कहूंगा कि नहीं पूरे इंडिया जो है crypto मार्केट में आ जाए। जब तक रेगुलेशन, जब तक यहाँ पर पूरी बाउंडेशन ना आ जाए जिससे कि क्रिमिनल एक्टिविटीज गिर जाए, तब तक यहाँ पर पूरी तरीके से यहाँ पर crypto अडॉप्शन नहीं सही होगी। तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, ये भी इंडिया के लिए एक अच्छी न्यूज ही है। एक और न्यूज आई है यहाँ पर, पुलिस ने यहाँ पर वार्न किया है पी टू पी ट्रांजेक्शन को लेकर के, पी टू पी ट्रेडिंग को लेकर के, क्योंकि बहुत सारे स्कैम्स हो रहे हैं। मैंने आपको अपने चैनल पर जो है पी टू पी के बारे में वीडियो बना करके बता दिया, यहाँ पर आप जाकर के बायबिट की वीडियो देख सकते हैं। उसमें मैंने आपको सारे स्टेप्स वगैरह बताए हैं कि क्या स्टेप्स आपको लेने पी टू पी ट्रांजेक्शन करने से पहले। तो अच्छी चीज है कि यहाँ पर हिदायत दी जा रही है लोगों की, आप जो पी टू पी ट्रांजेक्शन अगर कर रहे हैं तो कैसे इससे बच सकते हैं, वो चीजें जो पुलिस भी बता रही है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज दोस्तों आपको मैं बताऊंगा, हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको कुछ इस तरीके की प्रीमियम कॉल्स मिलती हैं, जिसमें कि मैं आपको यहाँ पर कब लॉन्ग लेना है, कब शॉर्ट लेना है, लेवरेज कितना रखना है, एंट्री प्राइस क्या रहेगी, टारगेट क्या रहेगा, स्टॉप लॉस क्या रहेगा, सारी चीजें बताता हूं, जिससे कि आप कुछ इस तरीके का अपना प्रॉफिट बना लेते हैं। और तो और हम आपके साथ ऐसे देखिए चार्ट्स वगैरह भी शेयर करते रहते हैं। तो टेलीग्राम की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगी, जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं, बिल्कुल ही फ्री ऑफ कॉस्ट है ज्वाइन करना। जो चीजें मैं यूट्यूब पर नहीं बता पाता हूं वो मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर बता देता हूं। बात करें कि नहीं shiba inu coin में या फिर crypto मार्केट में कब यहाँ पर पंप आ सकता है, तो मीम सेक्टर जो काफी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। जब भी मार्केट में थोड़ी यहाँ पर बढ़ोतरी मिलती है, मीम कॉइन्स में सबसे ज्यादा यहाँ पर जो ग्रोथ देखने को मिलती है। ये अच्छी चीज है एक तरीके से, लेकिन इसके लिए हमें जो बीटीसी पर भी ध्यान देना होगा। ये डेटा मैंने आपको पहले ही बताया सेकंड हाल्विंग पर, यानी कि 2016 में जो है जब भी हाल्विंग हुई थी उसके जो दो महीने तक मार्केट नीचे गिरता रहा था। थर्ड हाल्विंग 2020 की बात करें तो उसके बाद मार्केट जो थोड़ा नीचे गिरा और थोड़ा साइडवेज रहा, और यही चीज मुझे लगता है कि अभी भी हो रही है। हाल्विंग के देखिए दो महीने तक मार्केट शायद से नीचे गिर सकता है, तो ये दो महीने हमारे लिए अच्छे रहेंगे crypto मार्केट में जो अपने एंट्रीज बनाने का, जिसके बारे में मैंने आपसे जो है ये पांच लो कैप की videos में जो बता दिया है। तीन दिन पहले ये वीडियो आई थी, जाकर के देखिएगा जरूर। पांच लो कैप कॉइन्स मैंने आपको बताए हैं जिनमें कि आपने एंट्री बना सकते हैं इन दो महीनों में। शायद से दो महीने के बाद जो यहाँ पर मार्केट में अच्छा यहाँ पर बढ़ोतरी देखने को मिले तो बीटीसी जब बढ़ेगा तभी यहाँ पर हमें जो शिबा इनु में बड़ा पंप देखने को मिल सकता है। तो उसके लिए आपको थोड़ा वेट करना है अगले दो महीने तक। जब जब यहाँ पर बड़ी कोई डिप आए तो आपने एंट्री बना सकते हैं। जो भी यहाँ पर होल्डर है अभी दो महीने बाद देखिए बुल रन स्टार्ट हो जाएगा मुझे ऐसा लगता है, तो वहां पर जो आपकी पहले की होल्डिंग है उसका प्रॉफिट बुक हो सकता है। मुझे लगता है कुछ समझदार लोग जो होंगे उन्होंने जब शिबा इनु में यहाँ पर एक स्पाइक देखने को मिली थी वहां पर अपना प्रॉफिट बुक कर लिया होगा, जो कि मैं आपसे हर वीडियो में ये बोलता रहता हूँ कि प्रॉफिट बुकिंग आपकी बहुत जरूरी है। रही बात फिफ्टी एक्स या हंड्रेड एक्स की, तो शिबा इनु का डॉज कॉइन का प्राइस जो ऑलरेडी बहुत ज्यादा बढ़ चुका है, इवन पेपे का भी बहुत ज्यादा बढ़ चुका है, तेरह बिलियन तीन बिलियन ऐसे करके इनकी जो मार्केट कैप हो चुकी है। तो मुझे लगता है कि फिफ्टी एक्स और हंड्रेड एक्स के लिए आपको देखिए लो कैप कॉइन्स पकड़ने होंगे, जैसे कि बुक ऑफ मीम हो सकता है, बेबी डॉज कॉइन हो सकता है, या फिर बहुत सारे देखिए meme coins और आ रहे हैं। एक कॉइन मैंने आपको बताया था अपने इंस्टाग्राम पर जिसका नाम है कॉकिनो। इंस्टाग्राम के भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं। कॉकिनो भी यहाँ पर देखिए एवेक्स का प्रोजेक्ट है, जाकर के चेकआउट कर सकते हैं। अदरवाइज बिग मार्केट कैप के कॉइन्स को अगर आप पकड़ते हैं तो फाइव एक्स से टेन एक्स का टारगेट हम लेकर के चल सकते हैं। ये वीडियो पसंद आई हो लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर अगर आप नए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर सकते हैं। मैं कोई भी financial advisor नहीं हूं, जो सारी चीजें इस वीडियो में आपको बता रहा हूं मेरे खुद के आइडियाज, मेरे खुद के प्लान रहते हैं। कहीं भी इन्वेस्ट करने से पहले अपनी खुद की रिसर्च जरूर करिएगा। अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। मिलता हूं नए वीडियो में एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।